हेलो एवरीवन, आप सभी लोगों का स्वागत है हमारे YouTube channel let's grow technical में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के इस वीडियो को। तो आज का हमारा टॉपिक है बीट और बाइट। आज हम आपको बताएंगे कि बीट और बाइट क्या होता है। तो computer में डेटा तथा मेमोरी मापने की सबसे छोटी इकाई जो होती है बीट और बाइट होती है। और बीट और बाइट जो होता है बाइनरी डिजिट के लिए जाने जाते हैं, जो जीरो और वन के फॉर्म में होते हैं, जहाँ पे जीरो का मतलब होता है लो सिग्नल और वन का मतलब होता है हाई सिग्नल। तथा आप ये भी कह सकते हैं कि जीरो का मतलब होता है ऑन और वन का मतलब होता है ऑफ। यानी जैसे मान लीजिए अगर हमारे computer में कोई डेटा स्टोर किया जा रहा है, चाहे कोई फ़ोटो है, कोई वीडियो है, कोई आडियो है, किसी भी प्रकार के डेटा हो, यदि उसको मेजर करना है तो उसकी मेजर की सबसे छोटी इकाई जो होती है बीट होती है। लेकिन जो हम लोग मेमोरी यूज़ कर रहे हैं, यानी कोई बड़ी आकार की फाइल है, तो उसको मेजर करने की सबसे छोटी इकाई जो होती है क्या होती है, बाइट होती है। फिर आगे बढ़ रहा है तो फिर कहा जा रहा है कि जो बीट और बाइट होता है जो जीरो और वन के फॉर्म में होता है, यानी कोई भी चीज़ हम राइट करेंगे तो जीरो और वन के फॉर्म में ही होगा। तो आपको बता दें कि अगर कोई भी डेटा है, यदि वो जीरो और वन दो ही डिजिट से काम तो चलने वाला है नहीं, क्योंकि अगर एक पिक्चर है और उसमें कई सारे पिक्सल हैं तो एक एक पिक्सल पे जीरो और जीरो वन करेंगे तो उसकी क्वालिटी क्या होगी, बैड हो जाएगी। तो बीट से काम नहीं चलने वाला है, तो उसको और बढ़ाया जाता है तो किस में कन्वर्ट हो जाता है, बाइट में कन्वर्ट हो जाता है। जैसे कि होता है ना कि भी के के बी होता है, जी बी होता है, टी बी होता है, तो किलो बाइट, गीगा बाइट, टेरा बाइट ऐसे बढ़ता चला जाता है। जैसे कि एग्जांपल के तौर पे आप ये भी समझ सकते हैं, अगर आप देखे होंगे तो इंटरनेट की स्पीड होती है, लिख दिया टेन एम बी पी एस, तो जो एम बी पी एस लिखा जा रहा है तो वहाँ पे दस एम बी पी एस है, ठीक, लेकिन वहाँ पे बी जो है यदि स्मॉल लेटर में लिखा गया है, यानी जो इंटरनेट की स्पीड है वो एम बी पी एस लिखा रहता है, लेकिन जो बी होता है वो स्मॉल रहता है, जो क्या होता है बीट होता है, ना कि बाइट होता है, ठीक है। लेकिन कोई अगर computer में डेटा स्टोर किया गया है, जैसे कोई फ़ोटो, आडियो, वीडियो, किसी भी प्रकार की फाइल हो, तो उसको मेजर जो किया जाता है वो बाइट में मेजर किया जाता है, ना कि बीट में मेजर किया जाता है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। तो आगे कुछ एग्जाम्पल के तौर पे लिखा गया है, जैसे यहाँ पे कहा जा रहा है कि यदि कीबोर्ड का कोई भी बटन हम प्रेस करते हैं तो एक कोड जनरेट होता है जो जीरो और वन के फॉर्म में होता है। इस कोड को A S C double I code के नाम से जाना जाता है और इसका पूरा नाम होता है American standard code for information interchange. जैसे कि हमने बताया ना कि कोई भी लेटर, कोई भी कैरेक्टर, कोई भी वर्ड यदि हम राइट करते हैं तो जीरो वन के फॉर्म में ही कन्वर्ट होगा, उसके बाद ही वो computer एक्सेस करता है, क्योंकि हमारा जो computer होता है वो मशीनी लैंग्वेज पे ऑपरेट करता है। तो जो भी हम कार्य करते हैं उसको जीरो और वन के फॉर्म में ही कन्वर्ट करेगा, उसके बाद ही उसको प्रोसेस में लेकर आता है।
ठीक है, तो यहाँ पे आपका एग्जांपल से समझ में आ गया कि कोई भी कैरेक्टर हम राइट करेंगे तो जीरो और वन के फॉर्म में उस चीज़ को चेंज किया जाएगा, उसके बाद ही एक्सेस होना स्टार्ट होता है। तो चलिए आगे बढ़ रहे हैं। तो आगे बढ़ रहे हैं तो यहाँ पे कुछ मेजरमेंट यूनिट लिखा गया है। तो मेजरमेंट यूनिट में बताया जा रहा है कि वन बीट, तो वन बीट जो होती है यानी वन बीट का पूरा फॉर्म होता है, यानी फुल फॉर्म होता है बाइनरी डिजिट। यहाँ पे डिजिटल टाइप कर दिया गया, बट ये डिजिटल नहीं होता है, डिजिट होता है। तो वन बीट यानी is equal to binary digit. फिर बताया जा रहा है four bits is equal to one nibble होता है, यानी चार बीट यदि मिलाएंगे तो एक निबल के बराबर होगा, और एट बीट जो होता है या दो निबल जो होता है एक बाइट के बराबर होता है। ठीक है, तो वही बताया ना, कोई भी डेटा यदि हमारे computer में स्टोर होगा तो वो बाइट में ही मेजर किया जाएगा, ना कि बीट में। बीट में अगर मेजर किया जाता है तो उसकी स्टोरेज कैपेसिटी कम हो जाएगी, जिससे फाइल की साइज़ और उसकी क्वालिटी क्या होती है, कम हो जाती है। ठीक है, फिर आगे बढ़ रहे हैं तो बताया जा रहा है एक हज़ार चौबीस bytes is equal to one K B. तो के बी का मतलब क्या होता है, किलो बाइट होता है। तो इसी तरीके से जो भी मेजरमेंट रहेगा एक हज़ार चौबीस K B, M B, G B, T B, P B ऐसे बढ़ता चला जाएगा। तो यहाँ पे क्या है, एक हज़ार चौबीस के बी बराबर एक एम बी यानी मेगाबाइट हो जाता है, एक हज़ार चौबीस एम बी बराबर एक जी बी हो जाता है यानी गीगाबाइट हो जाता है, एक हज़ार चौबीस जी बी बराबर एक टी बी हो जाता है, एक हज़ार चौबीस टी बी बराबर एक पी बी हो जाता है। इस तरीके से मेजरमेंट यूनिट जो है बढ़ती चली जाती है। तो जो भी जिसकी ज़रूरत के अनुसार रहता है वो अपनी स्टोरेज कैपेसिटी बढ़ाता चला जाता है, क्योंकि आपको आपके computer में जितनी भी स्टोरेज कैपेसिटी का hard disk S S D use की जाएगी उतना ही आपके computer की परफॉर्मेंस जो होती है अच्छी खासी रहती है। तो आज की वीडियो में इतना ही। यदि मेरी वीडियो पसंद आती है तो मेरी वीडियो को Like share करना ना भूलिएगा और चैनल को subscribe कर लीजिएगा ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।